दोस्तों, आखिरकार दिल्ली में प्राइमरी शिक्षकों की नई recruitment आ गई है। हाँ जी दोस्तों, बिल्कुल 100% permanent government PRT teachers recruitment की मैं यहाँ बात कर रहा हूँ। पे स्केल है पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 20 फरवरी 2023 से शुरू हो जाएगी, जो कि 17 मार्च 2023 तक जारी रहेगी। सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से इनके ऑफिशियल डिटेल्ड नोटिफिकेशन के माध्यम से मैं आपको प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से जरूर देखें और ऑल ओवर इंडिया लेवल से Teachers Recruitment से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो, देखते हैं ऑफिशियल डिटेल्ड नोटिफिकेशन। ये है दोस्तों विस्तृत विज्ञापन, दिल्ली में recruitment है, PRT प्राइमरी teachers की वैकेंसियां हैं। असेंशियल क्वालिफिकेशन टेन प्लस पचास प्रतिशत अंकों के साथ आपने कर रखी हो और दो साल का डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में आपने कर रखा हो, या टेन प्लस टू पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ और दो साल का डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में आपने कर रखा हो, या टेन प्लस टू पचास प्रतिशत अंकों के साथ चार साल का बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन आपने कर रखा हो, या टेन प्लस टू पचास प्रतिशत अंकों के साथ दो साल का diploma in education special education में आपने कर रखा हो, या graduation with two year diploma in elementary education आपने कर रखा हो, या फिर graduation with at least fifty percent marks in bachelor of education B Ed आपने कर रखा हो, और उसी के साथ साथ सी टेट भी आपका क्लियर होना आवश्यक है। हिंदी और English as a subject secondary level पे आपके पास जरूर से जरूर हो। पाँच प्रतिशत की अंकों में छूट मिल जाएगी S C, S T, O B C और फिजिकली हैंडीकैप्ड कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उनको। B.Ed के बेसिस पे अगर आप आवेदन करते हैं और आपका सिलेक्शन हो जाता है तो ज्वाइनिंग के सिलेक्शन होने के अपॉइंटमेंट के बाद आपको छह महीने का एक ब्रिज कोर्स करना होगा एलिमेंट्री एजुकेशन में। Recruitment आ रही है Delhi cantonment board, Delhi cantonment के लिए। Invites online recruitment application for the recruitment of the post of assistant teacher. Website है Delhi dot cantt dot G O V dot in. ये वैकेंसी डिटेल है। एडवर्टाइजमेंट नंबर दो बटे दो हज़ार तेईस है। पदों की संख्या कुछ इस प्रकार से है। अनरिजर्व चौदह, एस सी आठ, एस टी चार, ओ बी सी आठ, ई डब्ल्यू एस छः, कुल चालीस वैकेंसियां हैं। Level six in the seventh C P C, pay matrix पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ। एप्लीकेशन फीस इनके लिए जो निर्धारित की गई जनरल ई डब्ल्यू एस ओ बी सी के लिए पाँच सौ रुपये है। एज लिमिट इक्कीस से तीस साल है। Age relaxation S C, S T, O B C, P W B D, ex serviceman और डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स को गवर्नमेंट ऑर्डर्स के अकॉर्डिंग मिल जाएगा। Only tenth class equivalent certificate will be accepted as a proof of date of birth, मतलब दसवीं का जो आपका सर्टिफिकेट है वही आपका एज प्रूफ माना जाएगा जो उसमें दर्शाई गई है। Certificate of belonging to SC, ST, OBC, PWBD, ex-serviceman category should be in the format prescribed by the central government only. मतलब केंद्र सरकार का आपका होना चाहिए SC, ST, OBC, PWBD और एक्स सर्विसमैन कैटेगरी का आपका सर्टिफिकेट।
आयु की गणना आवेदन करने की अंतिम तिथि को आधार मानते हुए की जाएगी। Official website Delhi dot cantt dot G O V dot in बाईस दो दो हज़ार तेईस से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी, जो कि सत्रह तीन दो हज़ार तेईस तक जारी रहेगी। ये है दोस्तों official website Delhi dot cantt dot G O V dot in slash recruitment. ये देखिए Advertisement for the post of Assistant Teacher, यहाँ क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं और यहीं पे आपका लिंक आ जाएगा आवेदन करने का। जैसे ही एक्टिवेट होगा, कल की डेट है तो उम्मीद करते हैं कल लिंक हमें देखने को मिल जाएगा। जैसे ही ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी वो जानकारी भी आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पे प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, यही जानकारी आप तक पहुंचानी थी वीडियो के माध्यम से। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।